अधिक खबरों के लिए सब्सक्राइब भीजिए न्यूस टाइम 24 को और बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि आपको मिल सके वीडियोज और न्यूस अपडेट सबसे पहले देश की संसद के अंदर खासकर लोग सभा में जब संसद बोलते हैं तो हंगामा कई बार कुछ अधिक हो जाता है ऐसे ही एक संसद हैं आमानी पार्टी के जिनका नाम है भगवंत मान भगवंत मान जब भी बोलते हैं तब उनकी स्पीच के अंदर कोई ना कोई बात सुल क्या जरूर बन जाती है राइस्तान के सांजब हनुमान बेनिवाल जब बोल रहे थे तो बार बार भगवंद मान उन्हें बीच में टोक रहे थे इस बात पर हनुमान बेनिवाल को गुस्सा आ गया और देखे किस तरीके से उन्हें भगवंद मान की क्लास लगा डाली कि मांद जप क्या पारों ने ने हनुमां जी कि आप इधर अद्रेस को थे अपका ढाइए पूरा बागू अपका देश को अब करहां बैं समीध हैं तो हनुमान जी आप इधर देखके बात कीजे अरे यार आप पार्टी जय जय जो हमारी खुद कीई पार्टी है मत करो आप जादा आप खुद पार्टी लेक्र गुम रहे हैं, ठीके न सभा पतिम होते हैं माझशाब माझशाब तयार होके हैं नमान जी आप चेर को अड्रेस कीजिए आप उधर ध्यान मत दीजिए यार मैं ही मिला के आपको सुबह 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 से ने लोग बोल देते अच्छा शेक सबापती मोदे मैं बदिज बिल पहा रहा हूं साब कि दिली के उन गरीबों की चिंता अंतिम ठोर पे बेटे इस रहा है देश के जवान गरीब किसान की चिंता निश्चित रूप से हाँ विपक्सोड है दो तिन दिन ते इसलिए ज्यादा राजी हो रहे हैं कि दो तिन उप्चुनाव जीत गए कुछ महाराश्च्त के अंदर के हमारी सपत होगी आपने पूरा-पूरा वां मिक्स वेज बना दिया महाराश्च्त के अंदर दुख्या हो गया है इससे ज्या तो आप सुनते हैं जो हमाँ आपको सुनते हैं आप हमें सुनो कितना आनन जाता बता हूँ आप सबापती मोदे मैं आपके माचिम से बताना चाहता हूँ कि इस विदेख्चे दिली की तमाम कोलोनिया जिनके अंदर जो लोग रह रहे हैं 40 लाग से ज्यादा आबादी नहीं किया तो बहुत बड़ी दूआ गरीब की दूआ पदान मंतिय जी को लगेगी इसके अंदर कोलोनियों में रिने वाले देश के लोगों को जो कोने कोने साके रहे हैं सरकारी सुद्धा का लाब मिलेगा मकानों की रिष्टी करवा सकेंगे बेंके लोन ले सकेंगे और सोच के साथ आज हमारी सरकार ये बिल लेकर आईए सबापती मोदे संपत्यों का पंजी गण इस्ताम सुल्क में भी इसके अंदर रियाइट मिलेगी मोदे सरकार ने इसके साथ ये ऐसी कोरोने के विकात हम मौजूद अवसराजना और जन सुदाओं को भी बेहतर बनाने का एक बात मैंसे पूर सांसें जो कही थी निश्यत रूप से आज हर आदमी सेर के और भाग रहा है उसका सबसे बड़ा कारण है कि रोजगार की तलास में उसको सेर के तरफ जाना पड़ता है गाउं खाली हो रहे हैं ये चिंता का विश्य हमारे गाउं के अंदर जो अबाज पिचा के ठो समादान के भी ये सरकार निश्यत रूप से काम करेगी क्योंकि सतर साल के खड़े बरने में दस बंदरा साल लगेंगे एक दिन के अंदर नहीं भरे जाएंगे जो खड़े खोदी है एक बाज़ी मोदे लेकिन प्रदानमंतरी जी निश्यत रूप से इस काम को वाले लोग मूल दारा से जुड़े उनका भी विकास हो उन्हें भी हर वो अधिकार मिले जिसकी परिकल अपना हमारे समीदान निर्माताउने की ती इस सोच के साथ की माननी है मोधी जी के नित्वाली सरकार जो भी लेका ही है उसमें हम सब मिलके समतन करें और आज जब बिल डिली के अंदर आ गया तो निश्यत रूप से देश के तमाम उन मानगरों के अंदर उन तमाम नगर पालिका नगर परिश्य शेतर के अंदर भी जो लोग बैठें किसी कान से उनके नियमन नहीं हो रहे हैं काम अटके पड़ें उन सब को भी एक आस और उम्मी जगी कि हमें भी घर मिलेगा मैं दन्यवाद हूँ का प्रजान मंतिर जी को इस बात का बारम बार मुक्के मंतिर जी कौन सवा लगा अर्वीब सिंग जी का दो बार बोल दिया ना मैंने कि आपने किस सोच के साथ उन उन गरीबों की चिंता जाइकीर इस बिल को बनाने में आपने कितना समय लगाया पूरा तो इनका दो बार दे जी है मैंने एक बार मान साब आपके करने दोर दे जी है क्योंकि हमारा और सरदारों का एक इस चिस्तम है सारा इसलिए जिसे दूरुब से आप से हमारा लगा हूँ है तो अब अपने कि आपके अपनी बात रखी तो निशी दूरुब से अंतीम ठोर पे बेटें वर्ति को गरीब को भी अच्छे स्कूल अच्छे हस्पिताल और रहने का और अच्छी आपो हुआ और दिल्ली को लेकर दो चर्था हैं, एक एक सिर्ण में एक सिर्ण परवे जी की तो पुरी दिल्ली अब आप ही करें जो सुनो, मैं तो इनके शेयो के रूप में दिल्ली में, दिल्ली के परियवन को लेकर चिंता करी, परदूसन को लेकर चिंता करी, और अनाजिकर्द बश् झाल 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 झाल